नमस्कार दोस्तों, unic fashion चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको fitting pant की कटिंग करना बताऊंगा। दोस्तों fitting pant आपको आसान तरीके से किस तरीके से कटिंग करते हैं वो आपको कटिंग करना बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो यूजफुल होने वाला है और वीडियो को लास्ट तक देखें दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो दोस्तों आपके पास पहुंच सके। दोस्तों इस चैनल पर मैं आपको सिलाई संबंधी जानकारियां देता रहता हूं। तो दोस्तों पैंट में हमेशा लंबाई के अनुसार कपड़ा लगता है। दोस्तों आपको थोड़ी सी मैं जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों पैंट में कपड़ा लगता है वो 1 मीटर 20 सेंटीमीटर कपड़ा लगता है। आप कपड़े की लंबाई के अनुसार उसका कपड़ा रख सकते हैं, यानी कि ले सकते हैं कितना कपड़ा लेना चाहिए। तो दोस्तों लंबाई के अनुसार मान लो कि उसकी लंबाई 40 है तो उसमें आप बेल्ट का एक्स्ट्रा ले लेना, यानी कि 40 है तो 3 इंची या 5 इंची एक्स्ट्रा ले लेना, उसमें बेल्ट निकल जाएगा। और दोस्तों शर्ट में क्या करना होगा कि हमारी जितनी लंबाई होती है शर्ट की, आगे से जितनी लंबाई होती है यानी कि 29 है या 30 है तो 30 इंची ले लेना। और बैक में भी दोस्तों 30 इंची ले लेना। और आस्तीन कितनी है या 24 है 25 है वो आस्तीन की ले लेना। और दोस्तों उसमें 5 इंची एक्स्ट्रा ले लेना। तो लगभग शर्ट है वो 2.25 इंची मीटर में बन जाती है और पैंट है वो 1.20 में बन जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको fitting pant cutting करना बताऊंगा। तो पैंट कटिंग करने से पहले मैं उसका मेजरमेंट बता देता हूं कि मेजरमेंट कितना है। तो दोस्तों ये पैंट है वो फिटिंग है, बेल्ट वाला ही है। और दोस्तों fitting pant है, बिना प्लेट की पैंट है दोस्तों, और हैवी साइज ही है। उसकी लंबाई तो है 37 इंची है दोस्तों, और उसकी कमर है वो 38 इंची है, और 42 इंची उसका हिप है, 42 इंची उसका हिप है, और 27 इंची जांग है दोस्तों, और 20 इंची उसका घुटना है, और 14 इंची मोरी है दोस्तों। और दोस्तों यानी कि उसकी मैंने राउंड में लटक की नाप ली थी, वो 27 ली थी दोस्तों। तो मैं आपको दोनों तीनों तरीके लटक किस तरीके से रखते हैं वो भी बताऊंगा आपको इस वीडियो में। दोस्तों मैंने वैसे तो कई वीडियो बना चुका हूं दोस्तों, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप देख लेना। और दोस्तों लटक रखने का तीनों फार्मूला बताऊंगा, लेकिन दोस्तों फार्मूला है वो अलग अलग है, लेकिन हिसाब वही आएगा, आप देख लेना किस तरीके से आता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना और ज़्यादा समझाने का मैं प्रयास करूंगा और आपको अच्छा भी लगेगा दोस्तों। और वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, स्किप करके देखोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा दोस्तों। और दोस्तों मैं स्टार्ट करता हूं कि पैंट की कटिंग किस तरीके से करते हैं। दोस्तों कटिंग करने से पहले कपड़े को हमें उल्टा करके बिछा लेना होगा, किनार अपनी साइड रख लेना होगा, और यहाँ पर हमें एल स्केल से एक सीधा मार्का कर देना होगा इस तरीके से, और एक मार्का दोस्तों हमें यहाँ कर देना होगा इस तरीके से।
और इसके बाद में दोस्तों इसकी लंबाई रखेंगे तो इसकी लंबाई 37 इंची है, तो बेल्ट को हम आधा यानी कि इंची टेप को आधा इंची रख लेंगे, ऊपर निकाल लेंगे। और इसकी लंबाई है 37 इंची और 2 इंची एक्स्ट्रा कर लेंगे, 37 और 2 39। लेकिन दोस्तों हम इसमें तुरपाई करेंगे तो 3 इंची एक्स्ट्रा कर लेना, 37 3 40 इस तरीके से। और यहाँ पर भी आधा इंची ऊपर निकाल के 37 और 3 40 इस तरीके से, और इसको कर देंगे सीधा इस तरीके से। और सीधा करने के बाद में दोस्तों इसकी लटक रखेंगे तो दोस्तों लटक इसकी हिप है 42 इंची है, इसकी हिप है वो 42 इंची है। तो 42 में हम 4 यानी कि 4 का भाग लगाएंगे तो दोस्तों 10.5 इंची आएगा, 10.5 इंची आएगा। 10.5 में हम दोस्तों ये fitting pant है तो आधा इंची कम कर लेना दोस्तों, क्योंकि इसकी लंबाई भी कम है और हिप ज़्यादा है, इसकी 42 इंची है इसकी हिप। तो दोस्तों हम इसको वैसे तो 10.5 रखेंगे ना, तो थोड़ा सा क्या है कि ये नीचे सरकेगी ये पैंट। तो दोस्तों ये हमारी पैंट नहीं सरके उसके लिए क्या करना होगा कि हमारी को पैंट आधा इंची कम कटिंग करना होगा। तो दोस्तों हिप इसको आधा इंची कटिंग कम करेंगे, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा पेट वाली होती है, यानी कि हिप ज़्यादा है और इसकी कमर है वो 38 इंची है। तो इस तरीके से हम इसकी मेजरमेंट रखेंगे। तो दोस्तों वैसे तो इसको 10.5 रख सकते हैं, लेकिन दोस्तों हिप है उसकी ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि ये पैंट है वो पेट के नीचे पहनेगा ये क्योंकि ये पेट के ऊपर थमेगी नहीं दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों हमें यहाँ पर हिप का 1/4 करके और माइनस आधा इंची कर लेंगे, 10 इंची। और दोस्तों इसकी मैंने राउंड में नाप ली थी दोस्तों, राउंड में नाप ली थी, आगे बेल्ट और पीछे साइड में बेल्ट आता है उसे नीचे नीचे के ले जाके, और मैंने राउंड में नाप ली थी वो दोस्तों 27 इंची थी। तो दोस्तों हम इसमें 1.5 इंची का बेल्ट रोल लगाएंगे, 1.5 इंची का बेल्ट रोल लगाएंगे तो यानी कि 1.5 इंची आगे और 1.5 इंची पीछे हमारी बेल्ट में आता है। तो दोस्तों 3 इंची कम करना होगा। तो दोस्तों 27 इंची है ना, तो 27 का आधा करेंगे। आधा इसलिए करेंगे क्योंकि दोस्तों आधा पार्ट तो हम आगे की साइड में रखेंगे और आधा पार्ट हम बैक की साइड में ही रखेंगे। तो दोस्तों 3 इंची तो हमें कम करना ही है, साथ में ही दोस्तों हमें जो हमने राउंड में नाप ली थी 27 इंची, तो दोस्तों 27 का आधा करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, 27 का आधा करेंगे तो 13.5 इंची आएगा। कितना आएगा, 13.5 इंची आएगा। तो दोस्तों 13.5 के अंदर से हम 3 इंची कम करेंगे तो 10.5 इंची आएगा। कितना आएगा दोस्तों, 10.5 इंची आएगा। यानी कि 13.5 के अंदर से हम 10 इंची माइनस करेंगे तो 3.5 इंची माइनस करेंगे, 13.5 में 3 इंची माइनस करेंगे तो 10.5 इंची आएगा। तो दोस्तों 10.5 इंची आप यहाँ से 10.5 भी इस तरीके से रख सकते हैं। और हिप मैंने इसकी 42 रखी या है इसकी, तो 4 का भाग लगाएंगे तो 10.5 इंची आएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर 10.5 का भी निशान लगा सकते हैं या 10 इंची का भी निशान लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब हम इसकी नाप लेते हैं ना, जब इसकी हम नाप लेते हैं तो राउंड में लेते हैं तो उसको फिक्स करके रखना पड़ता है, उसको फिक्स करके रखना पड़ता है। और हिप का नाप लेते हैं तो उसमें हम अंगुली डाल के थोड़ा लूज रखना पड़ता है। तो दोस्तों हमें आधा इंची आप चाहे तो एक्स्ट्रा भी कर सकते हो और आधा इंची कम भी रख सकते हो। आधा इंची कम रखेंगे तो दोस्तों लूज रहेगी और आधा इंची हम थोड़ा रखेंगे, कम रखेंगे तो थोड़ा फिटिंग होगी। तो दोस्तों आप इसको क्या करना कि 10 इंची कर लेना, क्योंकि दोस्तों ये हेवी साइज हैं तो इतनी हमारी को ये है वो पेट के ऊपर तो पहनेगा नहीं, ये नीचे पहनेगा, तो हम दोस्तों इसको 10 इंची कर लेते हैं इस तरीके से। और दोस्तों इसकी जांघ है ना वो है 27 इंची, तो 27 का आधा यहाँ रख देंगे 13.5 इंची, 13.5 इंच रख लेंगे। और यहाँ पर आधा इंची का हम शेप लगाते हैं तो वो रख लेंगे यहाँ पर आधा इंची एक्स्ट्रा, और यहाँ पर 14 कर लेते हैं इस तरीके से। और दोस्तों बैक में हम यहाँ पर 1.75 इंची पीछे निशान लगा लेते हैं इस तरीके से, ठीक। और यहाँ से ये आ रहा है 14, तो 14 का आधा कर लेंगे इस तरीके से, इस तरीके से आधा कर लेंगे। और आधा करने के बाद में ये 7 इंची आ रहा है, तो दोस्तों 7 इंची हमें यहाँ पर इस तरीके से बीच का सेंटर का निशान लगा लेना है। और दोस्तों इसकी मोरी है वो 14 इंची है, तो 14 का आधा करेंगे तो 7 आएगा, 7 का भी आधा करेंगे तो 3.5 इंची आएगा। तो दोस्तों 3.5 इंची हमें यहाँ लगा लेना है और 3.5 इंची हमें यहाँ लगा लेना है। टोटल दोस्तों हमें 7 इंची लगा लेना है, ठीक। और अब बात आती है दोस्तों घुटने की। तो दोस्तों घुटने हम किस तरीके से रखते हैं, ये हमारी लटक है और ये हमारी लेंथ है। यहाँ से इसको आधा करेंगे इंची टेप को इस तरीके से, और आधा करने के बाद में यहाँ से इसकी लंबाई आ रही है 37, तो 37 है तो हम 2.5 इंची करेंगे, और 40 है तो दोस्तों हम 3 इंची ऊपर करेंगे, ठीक। और ये आ रही है 10.5, तो 10.5 यहाँ पर लगा देंगे निशान और इसको कर देंगे सीधा इस तरीके से, इस तरीके से सीधा कर लेंगे। और सीधा करने के बाद में ये आ रहा है हमारा बीच का सेंटर 7 इंची, तो दोस्तों इसको कर लेंगे सीधा। ये हमारा बीच का सेंटर है, इसको क्रीच लाइन भी बोलते हैं। यहाँ तक इसको सीधा कर लेते हैं। और सीधा करने के बाद में दोस्तों इसकी जांग है वो 20 इंची है, तो 20 का आधा करेंगे तो 10, 10 का आधा करेंगे तो 5, तो दोस्तों 5 इंची हमें यहाँ लगा लेना है और 5 इंची यहाँ लगा लेना है। दोस्तों यहाँ पर हमें 10 इंची लगा लेना है, क्योंकि दोस्तों इसकी जांग है वो 20 इंची है। और इसके बाद में क्या करेंगे दोस्तों, इन मार्कों को हम मिला लेंगे। मिलाएंगे कैसे, इस तरीके से हम मिला लेंगे, ठीक, इस तरीके से मिला लेंगे और हल्का सा साइड में निकाल देंगे, क्रॉस कर देंगे। और यहां से भी हम इस तरीके से मिला लेंगे, इस तरीके से मिला लेंगे और यहां से भी हल्का सा बाहर की साइड निकाल देंगे, ठीक। और इसके बाद में क्या करेंगे, ये आ रहा है यहां से यहां तक लगभग आ रहा है 5.25 इंची, तो 5.25 इंची में हम आधा इंची कम कर लेंगे, तो लगभग 4.75 इंची पर निशान लगा देंगे इस तरीके से। और यहाँ से इसको सीधा कर देंगे इस तरीके से, और यहाँ पर लगा देंगे गोलाई इस तरीके से।
और गोलाई लगाने के बाद में दोस्तों आगे से डाउन करेंगे हम इसको 1 इंची। कितना करेंगे, 1 इंची डाउन करेंगे। और दोस्तों इसकी कमर है वो 38 इंची है, तो 38 का हम यहाँ से नापेंगे चौथा हिस्सा, तो 9 चौका 36 यानी कि 9.5, 9.5। और 1 इंची हमें सिलाई का मार्जिन ले लेना है, आधा इंची सिलाई यहाँ और आधा इंची यहाँ, और यहाँ से इसको सीधा कर देना है इस तरीके से, इस तरीके से सीधा कर देना है। और सीधा करने के बाद में यहाँ से देख लेना होगा कितना आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है 13.25, लेकिन दोस्तों हमें लेना कितना है 13.5। तो 13.5 लेंगे क्योंकि इसकी जांघ 27 इंची है, तो ये 13.25 इंची आ रहा है, तो दोस्तों यानी कि पाव इंची कम आ रहा है, तो दोस्तों पाव इंची हम बैक में निकाल देंगे, ठीक। और यहाँ से इसको सीधा कर देंगे इस तरीके से, शेप से शेप लगा देंगे इस तरीके से। और दोस्तों इसकी जेब है वो क्रॉस जेब है, तो यहाँ पर लगा लेंगे हम 2.25 इंची का निशान और लंबाई में रख लेंगे हम 7.5 इंची, और यहाँ से भी इसको सीधा कर देते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो दोस्तों इसकी कमर है वो लिख लेते हैं 38 इंची इसकी कमर है, और हिप है वो 42 इंची है वो भी लिख लेते हैं। और दोस्तों इसकी कर लेते हैं कटिंग, और इसके बाद में आपको मैं बैक कटिंग करना बताऊंगा कि बैक कटिंग किस तरीके से करते हैं। कोई पैसे नहीं लगते हैं दोस्तों। कमेंट करने से हमको ये पता रहता है कि आपको कौन सी जानकारी अच्छी लगी और दोस्तों आपको कौन सी अच्छी नहीं लगी। दोस्तों यदि आप कमेंट नहीं करोगे तो हमको कैसे पता चलेगा कि आपको आपकी क्या समस्या है। यदि आपकी समस्या कमेंट में लिखोगे तो दोस्तों हम कमेंट में उसका जवाब अवश्य देंगे दोस्तों। तो दोस्तों अब मैं आपको बैक कटिंग करना बता देता हूं कि बैक कटिंग किस तरीके से करते हैं। दोस्तों कपड़े को पलट लेना है इस तरीके से, और पलटने के बाद में दोस्तों इसको बिछा लेना है इस तरीके से। और बिछाने के बाद में यहाँ से देख लेंगे ये 10 इंची आ रहा है, नीचे से भी देख लेना होगा 10 इंची, ये आ रहा है 9.5, ये आ रहा है 9.5। इस तरीके से बिछा लेंगे इसको। और बिछाने के बाद में यहाँ से इसको सीधा कर देंगे, यहाँ से इसको सीधा कर देंगे और यहाँ से भी इसको सीधा कर देंगे, ठीक। और एक दोस्तों हमें आधा इंची नीचे निशान लगा लेंगे इस तरीके से, ठीक।
और दोस्तों अब इसकी बैक उठाएंगे तो बैक किस तरीके से उठाते हैं, इंची टेप को इस तरीके से पकड़ेंगे और ये आ रहा है 21.5। कितना आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है यहाँ पर 21.5। तो दोस्तों यहाँ पर हम 21.5 पर इस तरीके से निशान लगा देंगे, यहाँ पर इस तरीके से 21.5, और इसको कर देंगे इस तरीके से सीधा। ठीक, ये हो गई इसकी बैक। और दोस्तों यहाँ पर इसको सीधा कर लेंगे इस तरीके से, इस तरीके से सीधा कर लेंगे। ठीक, और इसकी कमर है वो 38 इंची है, तो 38 का हम 1/4 करेंगे तो 9.5 इंची आएगा। 9.5, 1.5 इंची प्लस करेंगे, 1.5 इंची प्लस इसलिए कि आधा इंची सिलाई यहाँ और 1 इंची की पॉकेट की डॉट के लिए। और दोस्तों 2 इंची या 2.25 इंची, 2.5 इंची आप लूज कितना भी रख सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर 2 इंची रख रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पर लगा लेना होगा 2.5 इंची का निशान इस तरीके से। और यहाँ पर लगा लेंगे हम दोस्तों 1.75 इंची का निशान, और यहाँ पर लगा लेंगे दोस्तों हम 1.25 इंची का निशान इस तरीके से। और यहाँ से इसको सीधा कर देंगे इस तरीके से। आप चाहे तो सेप से यहाँ पर भी इस तरीके से भी दूसरी फंटी से भी आप लगा सकते हैं। गोलाई अच्छे से आ जाती है दोस्तों इस तरीके से लगाने से। और यहाँ से कर देंगे क्रॉस। और दोस्तों इसकी हिप है वो 42 इंची है, तो 42 का हम 1/4 करेंगे तो 10.5 इंची आएगा। तो 10.5 इंची तो ये आ गया, यहाँ से 10.5 आ गया। ठीक, और 1.5 इंची एक्स्ट्रा कर लेंगे यहाँ पर इस तरीके से, और इसको कर देंगे सीधा इस तरीके से, और यहाँ से इसको कर देंगे सीधा, और यहाँ पर लगा देंगे गोलाई। तो गोलाई दोस्तों प्रेस कवर को हम इस तरीके से रखेंगे, यहाँ पर लगा देंगे गोलाई और यहाँ से इसकी लगा देंगे गोलाई दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसकी कटिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं इसकी कटिंग कर लेता हूं दोस्तों। हो सकता है आपको ये जानकारी अच्छी लगी दोस्तों, लगी होगी दोस्तों। और यदि आप और भी यदि आपके कोई सुझाव हो तो आप कमेंट कर सकते हो दोस्तों। ज़्यादातर दोस्तों हैवी साइज में ज़्यादा लटक नहीं रखनी चाहिए दोस्तों। ज़्यादा लटक रखने से क्या होगा कि पैंट नीचे सरक जाती है दोस्तों, ये हमें विशेष ध्यान रखें। और आप जब उसकी नाप लेना तो उसको गिराक को पूछ लेना कि ये पैंट पहना है वो सही है कि नहीं है, उसमें क्या परेशानी है, क्या प्रॉब्लम है, वो आप उसमें पूछेंगे। और उसके अकॉर्डिंग यदि उसको लूज रखना चाहता है या फिटिंग रखना चाहता है तो आप उसको पूछ के और उसके अनुसार आप उसका मेजरमेंट रख के और कटिंग करेंगे ना दोस्तों, तो आपकी कटिंग है वो परफेक्ट तरीके से आएगी दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे और नई जानकारी के साथ। Thank you.